क्या ही धन्य है हर एक जो यहुवा कब है मानता है और उसके मार्गों पर चलता है क्या ही धन्य है हर एक जो यहुवा कब है मानता है और उसके मार्गों पर चलता है अब सुन जखेखे सुपसंदेश मौनिंग वोईस अब बरदर जोर्ज जोन इंडोर से वजन से वाटा जाएगा परमेशर की बेड़ी नाम की स्तूदी को यह मौनिंग वोईस से द्वारा सुनने वाला हर एक बाई भगनों को प्रभुईश मशी का नाम का अबिदांदर यह मीडिया के द्वारा परमेशर का शुब संदेश फाइलाने के लिए परमेशर ने एक अवसर देता है इसलिए धनिवाद करता हूँ आज का हमारा मानन के लिए एक सुपरिचित पत पढ़ना चाहता हूँ उल्पति की किताब तीसरा धिया आए 21 पत जेनसिस चाप्टर 3 वेर्स 21 और यहोबा परमेशर ने आदम और उसकी पत्नी के लिए चमडे के अंगर के बिना कर उनको पोहिना दिया हम जानता ही कि उल्पति की किताब में पगला ध्याय परमेशर ने इस दुनिया को रचाया उसके बाद दुनिया में क्या क्या चाहिए सब को बिना के रिख दिया उसके बाद मनशी को परमेशर ने अपना खातों से बिनाया, बाकि सब को परमेशर ने अपना मूँ से निकलने वाला आवाजों से बिनाया था, परंदू जब मनुष्य का बिनाना का टाइम आया स्वर्ग में विराजमान परमेश्वर प्रती पर उधर कराया मिट्टी अपना हाथ में लिया है वो मिट्टी से आदम को बिनाया है कितना प्रेम परमेश्वर मनुष्य से करता है क्योंकि परमेश्र यह चाहता है कि मानुश्य के साथ परमेश्र जीए उसके लिए ऐसा परमेश्र ने बिनाया अपना सुरू में बिनाया परमेश्र का महिमा उसी के ऊपर परमेश्र ने दिया है परमेश्र का महिमा देख सकता है उसी में इतना कुपसुरत तरीदी से बिनाय परंदू हम जानता है कि परमेश्यूर ने उसको कुछ आगिया दिया था, वो बेगेचे के बीच में एक फेट का भराई और बुलाई जानने वाला फेट का फल नाकाना, परंदू हवा ने पहले का लिया, हवा ने वो आदम को भी दिया है, वो दोनों उसी टाइम परमेश्य का महिमा से वर्जित हो गया, परमेश्यूर ने परमेश्यूर का कुपसूरत के जैसी बिनाऊवा लोग उसी परमेश्यूर से दूर होकर वो उसकी का सुरू चेंज हो गया, वो खराब दिशा में आ गया है, उसी के उपर परमेश्यूर ने महिमा दिया था, वो महिमा का वत निखल गया है अभी क्या है तिसरा दियाए में हम देखेंगे वो नंगा हो गया वो पत्ता लेकर अपने लंगोट्टी बिनाया फरंदू उसी से भी काम नहीं हो पाया यह बात हम देख सकता है फरंदू उदर हम देख सकता है कि आईसी परमेश्चुर ने उन लोगों से बात करने के बाद परमेश्चुर ने उनका नंगापन को दूर करने के लिए उसका नंगा अठाने के लिए परमेश्चुर ने एक सुविदा दिया है यहो वा परमेश्चुर ने आदम और उसकी पत्नी के लिए चमडे के अंगर के उनको पहना दिया हम जानता है कि चमड़ कहां से मिलता है एक जानवर से मिलता है परमेश्वर ने इन लोगों को कपड़ा पहनाने के लिए उसका नंगापन को अठाने के लिए परमेश्वर ने एक जानवर को एक मेमने को मार दिया है उसी का उसी का वो चमड़ी निकल के उस इसको बेना दिया ओदर हम देख सकता ही कि परमेश्चुर ने एक ही एक साक्रिफिस के द्वारा ये आदम और हीव को कप्ड़ा पगना लिया। जब हम ये कपड़ा आदम और ईव देखता है जब उसी के उसी के अग्गों के सामने वो ममने को परमेशर काट रहा है उसी को कुन भागर निकल रहा है वो किलते हिलके हिलके उसका जीवन कदम कर रहा है ये खरेक बात आदम और ईव ने देखा है उसके बाद उसका चमड़ा निखाल रहा है जो उसीने कपड़ा को दीगता है ये उसका दिमाग में आ जाता है। इदर से हम क्या देख सकता है? परमेशुर का प्रेम हम देख सकता है। परमेश्वर ने पाप किया लोगों को भी उसने त्यागा नहीं है, उसने प्रेम किया है, उसी को क्या चाहिए, वो विवस्ता करते के बाद, वो आत्म बाटिका से बागर निकला, क्योंगी वो जीवन का फल भी काके, वो हमेशा के लिए जिंदा रहे, उसी कोई भी उदार क रास्ता बेन नहीं पाएगा, आईसी एक स्तिदी ना आये, इसलिए उसको दूर कर दिया है, प्रिविस्वासियों ये मेमना प्रभु ये शुमशी का एक तस्वीर है, उसी के चारगाजार साल भाद इस दुनिया में आकर हमारे लिए जीवन देने वाला प्रभु ये शु होगे थे, परमेश्वासियों का महिमा हम से दूर हो गया था, परंदू, वह महिमा में हमको वापस लाने के लिए, ओ, दो हजार साल पहले, कालवरी क्रूस पर, एक वह मेमना आदम औरीव के सामने, काई से तड़कते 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 मर रहा था, उससे भी बढ़कर, हमारा प्रभु ईश्वासियों कालवरी क्रूस पर हमारे लिए तड़कते तड़कते मरा है, परमेश्वार का क्रोध, परमेश्वार का दंड उसी के उपर आ गया है, ओ, कितना अरीदी से हमको पहनाने के लिए, हमने प्रभु ईश्वासियों को अंगिगार किया है, इसलि अभी तखकाप मीनं नंगाए अभिकग Imperium में है। परंड़ु परमेशρα को नई किया है यह संदिस साल इस दुनिया में रखा है बतना कश्ट और कितना तकलिफ सका है सुसाबजार की किदाब हो में हम देख सकता है उसने इतना तकलिफ और इतना कठिना इतना परेशानी हमारे लिए उसने उठा है आखरी में हम देख सकता है कि है परमेशर है परमेशर मुझे क्यों चोड़ दिया है आई से आवाज कालवरी क्रूस पर हम देख सकता है हम को सालवेशन का उद्धार पहनाने के लिए परमेश्वर का बच्चा हम को बनाने के लिए परमेश्वर के पास हम को लेके आने के लिए परमेश्वर को प्रभूईश्य मशी परमेश्वर का पिता का ये घरल उटता भेटा उसी को त्याग दिया है कितना प्रेम हम से कपर गिया है हम मेरे बात सुनने वाला कोई भी अभी तक प्रभूईश्य मशी को अंगे यार नहीं किये उसी को अंगीगार करे, आपका पाव कर श्यमा पाए, आप परमेश्वर का महिमा में वापस आ जाए, परमेश्वर का संधान बन कर, परमेश्वर का परिवार में जनव होने के लिए, ये वजनों के द्वारा परमेश्वर आप करदियों में बात करे, उसके बेड़ी नाम की में में हमाओो